नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का SSC maker के यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज के वीडियो में हम सामान्य विज्ञान से रिलेटेड इंपॉर्टेंट 20 क्वेश्चन डिटेल में डिस्कशन करेंगे। यह सामान्य विज्ञान की सीरीज का पार्ट 108 है, जो कि आने वाले railway NTPC group D, SSC CGL, CHSL bank आदि एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल है। यह क्वेश्चन विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं में बार बार पूछे गए तथा बार बार रिपीट होते हैं। आइए स्टार्ट करते हैं। प्रश्न नंबर एक, आज की वीडियो का पहला प्रश्न, पृथ्वी के अध्ययन को किस नाम से जाना जाता है? तो आप बताएंगे दोस्तों, पृथ्वी के अध्ययन को भूगर्भ शास्त्र यानी जियोलॉजी के नाम से जाना जाता है। ऑप्शन बी इसका राइट हो जाएगा। पृथ्वी के अंदर की जानकारी के खोज करने वाले विज्ञान को भूगर्भ शास्त्र यानी जियोलॉजी कहते हैं। दोस्तों बात करते हैं जीव विज्ञान यानी बायोलॉजी के बारे में। दोस्तों बायोलॉजी जीवन और जीवन के प्रक्रियाओं के अध्ययन से संबंधित विज्ञान है। अरस्तु को फादर ऑफ बायोलॉजी कहा जाता है। दोस्तों बात करते हैं एथोलॉजी यानी आचार विज्ञान के बारे में। एथोलॉजी जानवरों के व्यवहार का वैज्ञानिक और उद्देश्यपूर्ण अध्ययन होता है। दोस्तों बात करते हैं इकोलॉजी के बारे में। जीव विज्ञान की एक शाखा है इकोलॉजी। इसमें समुदायों का उसके वातावरण के साथ पारस्परिक संबंधों का अध्ययन किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर दो, निम्नलिखित में से थर्मोप्लास्टिक का उदाहरण नहीं है। तो दोस्तों निम्नलिखित में से बेकेलाइट यह थर्मोप्लास्टिक का उदाहरण नहीं है। दोस्तों बेकेलाइट यह थर्मोसेटिंग प्लास्टिक का एग्जाम्पल होता है। दोस्तों प्लास्टिक ताप के आधार पर इसे दो तरह से विभाजित किया जाता है, पहला थर्मोप्लास्टिक, दूसरा थर्मोसेटिंग प्लास्टिक। दोस्तों थर्मोप्लास्टिक क्या होता है? दोस्तों थर्मोप्लास्टिक जो होता है इसे गर्म करने पर मुलायम तथा पुनः ठंडा करने पर यह कठोर हो जाता है, जैसे पॉलीथीन, टेफ्लॉन इत्यादि। दोस्तों थर्मोसेटिंग प्लास्टिक जो होते हैं, थर्मोसेटिंग प्लास्टिक गर्म करने पर मुलायम होता है, जिससे मन मुताबिक इसे आकार दिया जा सकता है, परंतु दोस्तों इसे पुनः गर्म करने पर यह मुलायम नहीं होता, जैसे बेकेलाइट तथा ग्रेटन इत्यादि। प्रश्न नंबर तीन, मानव शरीर में कंठ को क्या कहा जाता है? तो दोस्तों आप बताएंगे मानव शरीर में कंठ को वॉइस बॉक्स कहा जाता है। ऑप्शन बी इसका ठीक हो जाएगा। दोस्तों मानव शरीर में कंठ को वॉइस बॉक्स कहा जाता है। यह वयस्कों में लगभग पाँच सेंटीमीटर, कितना दोस्तों, यह वयस्कों में लगभग पाँच सेंटीमीटर लंबी नलिका होती है, जो कि गले में ट्रैकिया के ऊपर और भोजन नली के सामने स्थित होती है। दोस्त दोस्तों अगर आपको यह वीडियो पसंद आती है, वीडियो आपको समझ में आती है, वीडियो को लाइक करा करें, चैनल को सब्सक्राइब करा करें। दोस्तों प्रश्न नंबर चार है हमारा, कौन से रोग के उपचार में डायलिसिस किया जाता है? तो दोस्तों आप बताएंगे निम्नलिखित में से रेनल फेलियर के उपचार में डायलिसिस किया जाता है। ऑप्शन बी इसका ठीक हो जाएगा। दोस्तों बात करते हैं डायलिसिस के बारे में। दोस्तों डायलिसिस यह रक्त शोधन की कृत्रिम विधि होती है। इस डायलिसिस की प्रक्रिया को दोस्तों तब अपनाया जाता है जब किसी व्यक्ति के किडनी यानी गुर्दे सही ढंग से कार्य नहीं कर पाते। नेक्स्ट क्वेश्चन, दोस्तों प्रश्न नंबर पाँच है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा जीव सोशल इंसेक्ट नहीं है? तो दोस्तों आप बताएंगे निम्नलिखित में से झींगुर यानी क्रिकेट दोस्तों सोशल इंसेक्ट यानी सामाजिक कीट नहीं होता। ऑप्शन डी इसका ठीक हो जाएगा। दोस्तों सामाजिक कीट कौन से होते हैं? तो आप बताएंगे दोस्तों चींटी, दीमक, मधुमक्खी, यह तीनों सोशल इंसेक्ट यानी सामाजिक कीट होते हैं। दोस्तों इनके सामाजिक कीट होने के कारण ये होता है यह सभी ग्रुप में रहते हैं तथा इनका जो कार्य होते हैं यानी वर्क वह आपस में डिवाइडेड होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर छः, भारत में स्पेस एप्लीकेशन सेंटर कहाँ स्थित है? तो दोस्तों आप बताएंगे भारत में स्पेस एप्लीकेशन सेंटर दोस्तों यह अहमदाबाद में स्थित है। ऑप्शन सी इसका ठीक हो जाएगा। दोस्तों भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान केंद्र यानी इसरो के प्रमुख केंद्रों में से एक स्पेस एप्लीकेशन सेंटर दोस्तों यह गुजरात के अहमदाबाद में स्थित है। दोस्तों स्पेस एप्लीकेशन सेंटर की फॉर्मेशन कब हुई थी? तो आप बताएंगे दोस्तों स्पेस एप्लीकेशन सेंटर की फॉर्मेशन उन्नीस सौ बहत्तर में हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर सात, मोटे अनाज में वृद्धि किस क्रांति से संबंधित है? तो दोस्तों आप बताएंगे मोटे अनाज में वृद्धि मूक क्रांति से संबंधित होता है। ऑप्शन बी इसका ठीक हो जाएगा। दोस्तों बात करते हैं गोल क्रांति के बारे में। आलू उत्पादन एवं आलू वृद्धि गोल क्रांति से संबंधित होता है, जबकि फ्लोरिकल्चर में दोस्तों फूलों की कृषि होती है। अगर हम बात करें सेरीकल्चर के बारे में तो दोस्तों रेशम उत्पादन से संबंधित को सेरीकल्चर कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर आठ, हार्ट रोट रोग से कौन सा पौधा प्रभावित होता है? तो दोस्तों आप बताएंगे हार्ट रोट रोग से चुकंदर पौधा प्रभावित होता है। ऑप्शन सी इसका ठीक हो जाएगा। दोस्तों चुकंदर यह बोरान की कमी से इसमें हार्ट रोट नामक रोग होता है। दोस्तों बात करते हैं हम मटर के बारे में। दोस्तों मटर में मैग्नीज की कमी से मार्श स्पॉट नामक रोग होता है, जबकि दोस्तों आलू में ऑक्सीजन की कमी व कार्बन डाइऑक्साइड की अधिकता से ब्लैक हार्ट नामक रोग होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर नौ। दोस्तों प्रश्न नंबर नौ आप सभी के लिए होमवर्क तौर पर पूछा गया क्वेश्चन। दोस्तों प्रश्न है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सी दलहन की फसल वायुमंडल के नाइट्रोजन का स्थिरीकरण नहीं करती? तो दोस्तों आपको इसका सही जवाब कमेंट सेक्शन में बताना होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर दस, जिंक सल्फाइड का आमतौर पर प्रयोग किया जाता है। तो दोस्तों आप बताएंगे जिंक सल्फाइड का आमतौर पर प्रयोग दोस्तों कृंतकनाशी के रूप में किया जाता है। ऑप्शन सी इसका ठीक हो जाएगा। दोस्तों बात करते हैं जिंक सल्फाइड के बारे में। दोस्तों जिंक सल्फाइड को जेड एन एस के रूप में लिखते हैं। दोस्तों यह अकार्बनिक यौगिक होता है, इसका प्रयोग रोडेंटिसाइड यानी कृंतकनाशी के रूप में करते हैं। दोस्तों कृंतकनाशी होता क्या है तो आप बताएंगे चूहे मारने वाले जहर को दोस्तों कृंतकनाशी के रूप में इसका प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर ग्यारह, मूत्रालयों के समीप प्रायः नाक में चुभने वाली तीक्ष्ण गंध का कारण होता है। तो दोस्तों आप बताएंगे मूत्रालयों के समीप प्रायः नाक में चुभने वाली तीक्ष्ण गंध का कारण अमोनिया होता है। ऑप्शन बी इसका ठीक हो जाएगा। दोस्तों अमोनिया को एन एच थ्री के रूप में प्रदर्शित किया जाता है। दोस्तों अमोनिया तीक्ष्ण गंध वाली हवा से हल्की होती है। अमोनिया के जलीय घोल को अमोनिया लीकर कहते हैं। अमोनिया गैस को सर्वप्रथम जोसेफ प्रिस्टले ने तैयार किया था। दोस्तों अमोनिया क्लोराइड को चूने के साथ गर्म करके अमोनिया गैस को तैयार किया जाता है। बर्फ बनाने वाले कारखानों में अमोनिया का प्रयोग शीतलीकरण में किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर बारह, तापमान बढ़ने पर पदार्थों की गतिज ऊर्जा पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो दोस्तों आप बताएंगे तापमान बढ़ने पर पदार्थों की जो गतिज ऊर्जा होती है वह बढ़ जाती है। ऑप्शन इसका ठीक हो जाएगा। दोस्तों तापमान बढ़ने पर पदार्थों की गतिज ऊर्जा जो होती है वह बढ़ जाती है। दोस्तों पदार्थ के कण निरंतर गतिशील होते हैं क्योंकि इनमें गतिज ऊर्जा होती है। तापमान बढ़ने पर गतिज ऊर्जा जो कि कणों के बीच में होती है वह बढ़ जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर तेरह, प्राचीन काल में भारतीय दार्शनिकों ने पदार्थों को कितने मूल तत्व में वर्गीकृत किया था? तो दोस्तों आप बताएंगे प्राचीन काल में भारतीय दार्शनिकों ने पदार्थों को पांच मूल तत्वों में वर्गीकृत किया था। ऑप्शन भी इसका ठीक हो जाएगा। दोस्तों ये पांच तत्व थे वायु, अग्नि, जल, आकाश और पृथ्वी। इनके अनुसार सभी वस्तुएं इन्हीं पांचों तत्वों से बनी, यानी इन्हें पंच तत्व कहा गया। क्या गया दोस्तों? इन्हें पंच तत्व कहा गया। दोस्तों यूनानी दार्शनिकों ने भी पदार्थों को इसी प्रकार वर्गीकृत किया दोस्तों, परंतु आधुनिक वैज्ञानिकों ने पदार्थों को भौतिक व रासायनिक प्रकृति के आधार पर इन्हें वर्गीकृत किया। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर चौदह, सुश्रुत को किस रूप में जाना जाता है? तो दोस्तों आप बताएंगे सुश्रुत को दोस्तों इन्हें भारतीय शल्य चिकित्सा के जनक के रूप में जाना जाता है। ऑप्शन भी इसका ठीक हो जाएगा। दोस्तों यह क्वेश्चन RAILWAY NTPC 2016 में पूछा गया क्वेश्चन है। दोस्तों महर्षि सुश्रुत प्राचीनतम भारत के महान चिकित्साई और शल्य चिकित्सक थे। इनकी पुस्तक सुश्रुत संहिता बहुत विख्यात थी। प्रश्न नंबर चौदह, सुश्रुत को किस रूप में जाना जाता है? तो दोस्तों आप बताएंगे सुश्रुत को भारतीय शल्य चिकित्सा के जनक के रूप में जाना जाता है। ऑप्शन भी इसका ठीक हो जाएगा। दोस्तों महर्षि सुश्रुत प्राचीनतम भारत के महान चिकित्साई और शल्य चिकित्सक थे। इनकी पुस्तक सुश्रुत संहिता बहुत विख्यात है। इन्हें फादर ऑफ सर्जरी यानी शल्य चिकित्सा का जनक कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर पंद्रह, नील गाय निम्नलिखित किस कुल में आती है? तो दोस्तों आप बताएंगे नील गाय निम्नलिखित में से हिरण कुल में आती है। ऑप्शन सी इसका ठीक हो जाएगा। प्रश्न नंबर सोलह, निम्नलिखित में से किसे गाल दंत यानी चीक तीथ कहा जाता है। तो दोस्तों आप बताएंगे प्रीमोलर एंड मोलर को चीक तीथ कहा जाता है। ऑप्शन सी इसका ठीक हो जाएगा। दोस्तों प्रीमोलर एंड मोलर का कार्य जो होता है भोजन को पीसना होता है। मनुष्य के जो दांत होते हैं वह हेट्रोडोंट यानी विषमदंती कहलाते हैं। क्या दोस्तों, मनुष्य के जो दांत होते हैं वह विषमदंती कहलाते हैं। दोस्तों मनुष्य के जो दांत होते हैं चार प्रकार के होते हैं, कौन कौन से? इंसीजर, कैनाइन, मोलर तथा प्रीमोलर। दोस्तों मनुष्य में कैनाइन और विजडम टीथ जो होते हैं वह अवशेषी संरचनाएं पाई जाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर सत्रह, निम्नलिखित में से सबसे गर्म ग्रह कौन सा है? तो दोस्तों आप बताएंगे निम्नलिखित में से शुक्र यानी वीनस ग्रह यह सबसे गर्म ग्रह होता है। ऑप्शन बी इसका ठीक हो जाएगा। दोस्तों शुक्र यानी वीनस, दोस्तों यह सोलर सिस्टम का सबसे हॉट प्लेनेट है। शुक्र के वायुमंडल में मुख्य रूप से कार्बन डाइऑक्साइड गैस प्रचुर मात्रा में पाई जाती है। दोस्तों कार्बन डाइऑक्साइड गैस जो होती है यह ग्रीन हाउस गैस का कार्य करती है। शुक्र के सतह का तापमान लगभग चार सौ बासठ डिग्री सेल्सियस होता है। दोस्तों शुक्र को मॉर्निंग स्टार या इवनिंग स्टार के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर अठारह, भारत का सबसे बड़ा टाइगर रिजर्व कौन सा है? तो दोस्तों आप बताएंगे भारत का सबसे बड़ा टाइगर रिजर्व दोस्तों नागार्जुन श्रीशैलम अभ्यारण्य है। ऑप्शन डी इसका ठीक हो जाएगा। दोस्तों नागार्जुन श्रीशैलम अभ्यारण्य भारत का सबसे बड़ा टाइगर रिजर्व है जो कि दोस्तों आंध्र प्रदेश के पांच डिस्ट्रिक्ट में फैला हुआ है। दोस्तों अगर हम बात करें भारत का सबसे छोटा टाइगर रिजर्व कौन सा होगा तो आप बताएंगे महाराष्ट्र के वर्धा जिले में बोर वन्यजीव अभ्यारण्य को बाघ अभ्यारण्य यानी टाइगर रिजर्व का दर्जा मिला हुआ है। यह भारत का सबसे छोटा टाइगर रिजर्व है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर उन्नीस, भारत के कुछ भागों में मिट्टी का रंग लाल होने का कारण क्या है? तो दोस्तों आप बताएंगे भारत के कुछ भागों में मिट्टी का रंग लाल होने का कारण दोस्तों होता है मिट्टी में दोस्तों फेरिक ऑक्साइड की मौजूदगी होता है। ऑप्शन सी इसका ठीक हो जाएगा। दोस्तों भारत के कुछ राज्यों में मिट्टी का जो रंग लाल होता है उसका कारण होता है दोस्तों फेरिक ऑक्साइड की मौजूदगी। ऑप्शन सी इसका ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर बीस, आज की वीडियो का अंतिम प्रश्न, प्रकाश का क्वांटम सिद्धांत किसके द्वारा प्रस्तुत किया गया है? तो दोस्तों आप बताएंगे प्रकाश का क्वांटम सिद्धांत आइंस्टीन महोदय के द्वारा प्रस्तुत किया गया। ऑप्शन इसका ठीक हो जाएगा। दोस्तों आइंस्टीन महोदय ने उन्नीस सौ पाँच में, कब दोस्तों? उन्नीस सौ पाँच में आइंस्टीन ने क्वांटम थ्योरी प्रस्तुत की थी, जिसके अनुसार प्रकाश ऊर्जा बंडलों के रूप में होता है। प्रकाश के इन बंडलों को फोटॉन कहा जाता है। इस सिद्धांत ने प्रकाश के कण संबंधी गुणों एवं तरंग प्रकृति के बीच में सामंजस्य स्थापित किया था। दोस्तों आज की वीडियो से इतने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते थे। अगर आपको यह वीडियो पसंद आती है, वीडियो आपको समझ में आती है, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब। दोस्तों इस वीडियो की पीडीएफ आप SSC maker Telegram channel से प्राप्त कर। धन्यवाद दोस्तों।